अयोध्या में बन रहे भव्य मंदिर में रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा बाईस जनवरी को होनी है। उससे पहले भगवान राम की तीन में एक मूर्ति का चयन किया गया है। जैसे जैसे अयोध्या में बन रहे राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की तारीख नजदीक आ रही है, वैसे वैसे करोड़ों राम भक्तों की अपने आराध्य श्री राम से जुड़े संकल्प और उनकी यादों से जुड़ी कहानियां भी दिख रही हैं। लेकिन आज हम आपको ये नहीं बताएंगे। आज हम आपको बताने जा रहे हैं राम मंदिर से जुड़ी वो दिलचस्प बात जो आपने अब तक नहीं सुनी होगी। बाढ़ या तूफान या भूकंप भी इस मंदिर का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। राम मंदिर निर्माण की कार्यदायी संस्था के इंजीनियर्स ने दरअसल दावा किया था कि राम मंदिर निर्माण की कार्यदायी संस्था के इंजीनियर्स ने दरअसल दावा किया था कि राम मंदिर आठ दशमलव शून्य रिक्टर की तीव्रता वाले भूकंप से भी सुरक्षित रहेगा, यानी इतनी तीव्रता का भूकंप राम मंदिर झेल जाएगा। लेकिन कैसे? प्राकृतिक आपदाओं से मंदिर को बचाने के लिए एक खास तरीके की तकनीक का इस्तेमाल हुआ है। इसके चलते राम मंदिर कम से कम एक हजार साल तक अक्षुण्ण रहेगा, यानी कोई चोट कोई खरोच नहीं पहुंचेगी। मंदिर निर्माण में कहीं भी लोहे का प्रयोग नहीं हुआ है। राम मंदिर की नींव भूकंप रोधी है। सी बी आर आई रुड़की और चेन्नई के वैज्ञानिकों ने राम मंदिर भूकंप रोधी हो इस पर बहुत खास रिसर्च किया था। राम मंदिर को सेफ स्ट्रक्चर बताया, जो आठ रिक्टर स्केल पर भूकंप के झटके को भी सह सकता है। सत्तर फीट गहरी पत्थरों की चट्टान पर मंदिर आकार ले रहा था। मंदिर की नींव में कर्नाटक के ग्रेनाइट पत्थरों का इस्तेमाल हुआ, जो पानी के रिसाव को भी झेलने की क्षमता रखते हैं। मंदिर निर्माण में देश की आठ नामी तकनीकी एजेंसियों की मदद ली गई थी। मंदिर की नींव करीब पचास फीट गहरी है। इसके ऊपर दो दशमलव पांच फीट की राफ्ट ढाली गई। राफ्ट के ऊपर इक्कीस फीट ऊंची प्लिंथ का निर्माण हुआ। प्लिंथ के ऊपर मंदिर आकार ले रहा था। यही नहीं, राम मंदिर को प्राकृतिक आपदाओं से सुरक्षित रखने के लिए मंदिर की तीन दिशा में करीब सोलह फीट ऊंचा परकोटा भी बनाया गया। उत्तर, दक्षिण और पश्चिम दिशा में परकोटे को आकार देने का काम भी हुआ। मंदिर की चारों दिशाओं में करीब चालीस फीट गहरी रिटेनिंग वॉल यानी सुरक्षा दीवार बनाई गई है। राम मंदिर निर्माण में हजारों साल से चली आ रही विधि का प्रयोग हुआ। शिल्प शास्त्र के मुताबिक राम मंदिर का निर्माण हुआ। इसमें कॉलम और बीम पर विशेष ध्यान दिया गया। राम मंदिर की डिजाइन भी इस तरीके से की गई कि भूकंप के बड़े से बड़े झटके आए पर राम मंदिर पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसके लिए ट्रस्ट ने देश की जानी मानी संस्थाओं से सहयोग लिया था। सी बी आर आई, रुड़की और चेन्नई के वैज्ञानिकों ने इसका स्टेबिलिटी टेस्ट भी किया था। इस पूरी बिल्डिंग को सेफ स्ट्रक्चर की श्रेणी में रखा था।
अयोध्या में बना मंदिर हर विपरीत परिस्थिति में एक हजार वर्ष तक सुरक्षित रहे, इसका विशेष ख्याल रखा गया। मंदिर निर्माण से जुड़ी बेहद महत्वपूर्ण जानकारी खुद राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट अयोध्या के महामंत्री चंपत राय जी के हैंडल से शेयर किया गया था। चंपत राय ने कहा था कि भारत में इंजीनियरिंग की जितनी अच्छी से अच्छी संस्थाएं हो सकती थी, उनके परामर्श से भगवान राम के भव्य मंदिर का निर्माण हुआ। जिन लोगों ने मंदिर की मजबूती के विषयों पर गौर किया वो कोई सामान्य समझ वाले लोग नहीं हैं। आई I T Delhi के रिटायर्ड डायरेक्टर, I I T Delhi के रिटायर्ड प्रोफेसर, I I T Guwahati के वर्तमान director, I I T Chennai, I I T Mumbai, I I T Kanpur के प्रोफेसर, रुड़की भवन अनुसंधान संस्थान के डायरेक्टर, एन I T सूरत के डायरेक्टर जैसे पदों पर बैठे लोगों ने इस पूरे राम मंदिर के निर्माण कार्य को देखा। लार्सन टुब्रो, टाटा जैसी संस्थाओं के इंजीनियर्स इसमें लगे रहे और विशेषज्ञों के सामूहिक प्रयास और चिंतन के परिणाम स्वरूप इस मंदिर का पूरा प्लेटफॉर्म तैयार हुआ। भगवान राम का पूरा मंदिर पत्थरों से बना है। इसमें सीमेंट, लोहा आदि पदार्थों का प्रयोग लगभग शून्य के बराबर हुआ। इस सुपरहिट स्ट्रक्चर को एक हजार साल तक ध्यान में रखकर बनाया गया। बकौल चंपत राय, मंदिर का काम देख रहे इंजीनियर्स ने एक विशेष प्रकार का मिक्सचर भी बनाया था। इसमें पत्थर की गिट्टी पर ज्यादा मोटी नहीं लेयर थी। इस मिश्रण के अंदर बालू भी नहीं था, बल्कि पत्थरों का पाउडर यानी स्टोन डस्ट है। सीमेंट की मात्रा इसमें बहुत कम थी। अगर परसेंटेज के हिसाब से बोलें तो उसमें दो दशमलव पाँच प्रतिशत सीमेंट है। इन सब को मिक्स करके पानी भी उतना ही डाला गया जितने में लुगदी तैयार हो जाए। आटा गूंदते वक्त आटे में जितना पानी डाला जाता है कि आटे में वो पानी बहता नहीं बल्कि आटा उसे सोख लेता है, इतना ही पानी इसमें डाला गया। इसको कॉम्पैक्ट बनाए रखने के लिए कुछ रसायन यानी कुछ केमिकल्स और फ्लाई ऐश भी मिलाया गया था।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।